असम में विधानसवा चुनाव की जंग जारी है और इसी बीच गोपिनाथ बोर्दुलोई के जिक्र से हवा बदलने की कोशिश शुरू हो चुकी है लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए गोपिनाथ बोर्दुलोई को लेकर कई तरह के सवाल हैं जाहिर है आप में से अधिकान्श लोग इस नाम को लेकर कयास भी लगा रहे होंगे आखिर असम चुनाव में गोपिनाथ बोर्दुलोई की चर्चा मत दाताओं का मूड किस हद तक बदल सकती है दरसल बिजेपी के वरिष्ट नेता और केंदरिये ग्रिह मंतरी अमित शाह ने बुद्वार को असम के कामरूप जी लेके हाजू में एक चुनावी सभा को संबोधित किया और इसी दोरान गोपिनाथ बोर्दुलोई की चर्चा छेड़ दी शाह ने बोर्दुलोई को भारत में असम के अस्तित्व का जिम्मेदार बताया दरसल लोगों को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा कि आज असम भारत में है तो इसका एक मातर कारण है गोपिनाथ बोर्दुलोई जी अगर गोपिनाथ जी ना होते तो आज असम भारत में ना होता उन्होंने दावा किया है कि असम की सांस्कृतिक विरासत को केवल बीजेपी ही बचा सकती है तो आईए अब हम आपको बताते हैं कि आखिर गोपिनाथ बोर्दोलोई है कौन गोपिनात बोर्दोलोई को आधुनिक असम का निर्माता कहा जाता है सरदार वल्लब भाई पटेल के साथ मिलकर उन्होंने स्वाधीनता अंदोलन के लिए काम किये हैं बोर्दोलोई की कोशिशों की वज़से ही चीन और पूर्व पाकिस्तान से बच के असम भारत का हिस्सा बन पाया पूरी जिन्दगी गोपिनात बोर्दोलोई ने असम वासियों के हक में काम किया है उन्होंने जीवन भर असम के आधुनिकी करण के प्रयास किये गोपिनात बोर्दोलोई का जन्म 6 जून 1890 को असम के राहा में हुआ था इनके पिता का नाम बुद्धेश्वर बोर्दोलोई और माता का नाम प्रनेश्वरी बोर्दोलोई था उर्होंने अपने पूरी पढ़ाई कलकत्ता में की गुवाहाटी के सोनाराम हाई स्कूल में हेड मास्टर की नौकरी भी की गोपिनात बोर्दोलोई एक स्वतंतरता से नानी थे साल 1946 में कांग्रेस पार्टी से चुनाव जीत कर वो असम के पहले मुख्यमंत्री बने थे असहयोग अंदोलन में भाग लेने की वजह से उन्हें साल 1922 में जेल भी जाना पड़ा था 1930 से 1933 तक उन्होंने खुद को सभी राजनितिक गतिवीदियों से दूर रखा साल 1932 में गुवाहाटी के नगरपालिका बोर्ड के अध्यक्ष भी बने थे वहीं 60 साल की उम्र में 5 अगस्त 1950 को उनकी मृत्यू हो गई थी उन्हें सन 1999 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था बहराल हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारा यूट्यूब चैनल टीवी नाइन भारत वर्ष आपकी सेहत आपकी बात देखिए कैसे रहें फिट मेरे साथ खान पान, स्ट्रेस, डिप्रेशन पर अब जरूरी है बात मैं हूँ डॉक्र शिखा चर्मा, टीवी नाइन डिगिटल पर देखिए मेरे साथ आप विट तो सब हिट